सुख दुख का साथी, यह कहावत तो आपने अवश्य सुनी होगी, लेकिन मैं किसी इंसान के विषय में यह तथ्य नहीं बोल रहा हूँ और न ही किसी जानवर के विषय में, बल्कि बुग्याली क्षेत्रों में पाए जाने वाले जूनिपर की बात कर रहा हूँ। विश्व के सभी कोल्ड कॉन्टिनेंट्स में ट्री लाइन के ऊपर पाया जाने वाला यह पौधा झाड़ीनुमा होता है। यह इतना हार्डी प्लांट है कि समुद्र तल से सत्रह हजार फीट की ऊंचाई तक भी आसानी से मिल जाता है। पूरे विश्व में जूनिपर की साठ से पैंसठ स्पीसीज पाई जाती हैं, लेकिन भारत में पाई जाने वाली juniperus इंडिकस प्रजाति पाकिस्तान के कराकोरम से लेकर नेपाल, भूटान तथा चीन के alpine meadows तक में फैली हुई है। इस प्रजाति के फल काले रंग के होते हैं, इसलिए इसे ब्लैक जूनिपर भी कहा जाता है। उत्तराखंड के उच्च हिमालयी जनजातियों द्वारा इसे गढ़वाल क्षेत्र में धूपी एवं कुमाऊं क्षेत्र में बिल्ल नाम से जाना जाता है। उच्च हिमालयी बुग्यालों में आपको हरी भरी घास तो कई मिल जाएंगी, लेकिन ईंधन के लिए बिल्ल की इन झाड़ियों के अतिरिक्त कुछ भी नहीं मिलेगा। इसलिए मैंने इसे सुख दुख का साथी की संज्ञा दी है। इन क्षेत्रों में माइग्रेशन पर जाने वाले परिवारों के लिए यह भी एडवांटेज है कि इसकी गीली लकड़ी भी आसानी से जल जाती है, इसके भीतर पाए जाने वाले रेजिन के कारण। इसके साथ ही इसका प्रयोग इंडाइजेशन, ब्रोंकाइटिस, किडनी स्टोन तथा यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस का इलाज करने में भी किया जाता है। साथ ही स्थानीय लोग अपने ट्रेडिशनल क्यूजीन में इसका प्रयोग मसाले के रूप में भी करते आए हैं। इसकी juniperus communis नामक स्पीसीज का प्रयोग तो यूरोपियन कंट्रीज में जिन बनाने में भी किया जाता है। तो आज हमने थोड़ा बहुत जाना हिमालय की एक औषधि के बारे में, एक ऐसे प्लांट के बारे में जो यहाँ के लोगों के सुख दुख का साथी है। बने रहिएगा हमारे साथ। जय हिंद।